Hi everyone, welcome to my channel Laziz Pakwaan. आज हम आप सबके साथ चने की दाल के हलवा की रेसिपी शेयर कर रहे हैं, जो कि बहुत ही टेस्टी और आसान होती है बनाने में। हम इसे बनाकर स्टोर भी कर सकते हैं। हाफ़ के जी चने की दाल को आधा घंटा पहले हमने पानी में भिगो कर रख दिया था। अब कुकर में दाल को गलाने के लिए डालेंगे। पहले हम इसे थोड़ा सा पानी में गला लेंगे। हम इस मग से दो मग पानी डाले हैं। हाई फ्लेम पर तीन सीटी हमें इसे देना है। फिर हम गैस बंद कर देंगे। दाल हल्की गल गई है। हम सिर्फ दूध में भी दाल गला सकते थे, लेकिन कुकर में दाल जलने का डर रहता है दूध में, इसलिए हमने पहले हल्का पानी में गला लिया है। और अब हम इसमें हाफ लीटर दूध डालेंगे और दाल को और अच्छी तरह से गला लेंगे। अब हम मीडियम टू लो फ्लेम पे दाल को कुक करेंगे और दो सीटी आने पर हम गैस बंद कर देंगे। दाल अच्छे से गल चुकी है। अब थोड़ा सा ठंडी होने पर हम इसे मिक्सर में ग्राइंड कर लेंगे। हमें सूखा ही पीसना है। सूखा पीसने से हमें भूनने में आसानी होगी। हमने दूध या पानी कुछ भी नहीं डाला है। जितना हमने चने की दाल लिया था उतना ही शक्कर लिया है। आप कम ज़्यादा ले सकते हैं अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। कुछ dry fruits है। ghee हमने 300 से 400 ग्राम लिया है और केवड़ा लिया है, उसमें हम तीन चार ड्रॉप केवड़ा डालेंगे। अब हम हलवा भूनना शुरू करेंगे। हलवे में अभी हम आधा ghee डाल रहे हैं, आधा बाद में डालेंगे। आप डालडे में भी बना सकते हैं, रिफाइंड में भी बना सकते हैं, लेकिन देसी ghee में इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। हमने ghee पहले गरम नहीं किया है, क्योंकि ghee गरम ghee में डालने से दाल सख्त हो जाती है, वो सॉफ्टनेस नहीं रहेगी। स्टार्टिंग में हम मीडियम फ्लेम पे इसे भूनेंगे। जब दाल अच्छे से गर्म हो जाए तो फ्लेम हम मीडियम टू लो कर देंगे और लगभग 35 से 40 मिनट तक हमें इसे लो फ्लेम पर ही भूनना है। अब जो हमने ghee आधा बचा के रखा था वो भी अब इसमें डाल देंगे। इसे अब हम मीडियम टू लो फ्लेम पे भूनेंगे। आप देखेंगे कि जैसे जैसे दाल भुनाती जाएगी और ghee के साथ मिक्स होगी तो सॉफ्टनेस भी आएगी और अच्छी सी खुशबू भी आने लगेगी। पंद्रह मिनट से हम इसे भून रहे हैं। अभी दाल का कलर चेंज नहीं हुआ है, लेकिन सॉफ्टनेस उसमें आ गई है।
और जब सॉफ्टनेस आ जाती है तो भूनने में आसानी भी होती है। स्टार्टिंग में थोड़ा हार्ड हो लगता है भूनने में। chane ka halwa बनाने में जो टाइम लगता है इसको भूनने में ही लगेगा, तो इसके लिए हमें पेशेंस रखना होगा। चने के हलवा में अगर ghee अच्छे से पड़ी हो और सही से भुना हुआ हो तो हम इसे ज़्यादा दिन तक स्टोर कर सकते हैं। हलवा काफ़ी भुन चुका है। अब हम दूसरे चूल्हे पर चाशनी चढ़ा देंगे। हमने दो, दो कप पानी इसमें डाला है और इसे लो फ्लेम पे हम दूसरी आंच पे चढ़ा देंगे। हलवे को हमें और भूनना है अभी। इसे हम लगातार चलाते रहेंगे, नहीं तो नीचे बैठ जाएगा। और बीच-बीच में हमें शक्कर को भी चलाते रहना है। हमें शीरा एक तार या दो तार का नहीं बनाना है। शक्कर घुल जाए और पानी अच्छे से खौल जाए तो हम गैस बंद कर देंगे। हलवा अच्छी तरह से भुन गया है। हमने केसर को दूध में भिगो कर रखा था, अभी इसमें हम ऐड कर देंगे। केसर की जगह आप फूड कलर भी डाल सकते हैं। इसे अच्छी तरह मिक्स कर देंगे। चाशनी भी हमारी तैयार हो चुकी है। अब इसमें हम धीरे-धीरे डालेंगे। एक बार में पूरी चाशनी हम नहीं डाल रहे हैं, हमने दो बार करके डाला है और इसको पहले अच्छी तरह से मिलाना है। हमने सारी चाशनी को डाल लिया है। अब इसे अच्छे से मिला लेंगे। इसमें दो तीन ड्रॉप हम केवड़ा डालेंगे और अब इसे अच्छे से मिला लेना है। अगर आपको चने के हलवे की कतली बनाना है तो चाशनी जो हमने बनाई है उसको थोड़ा और हमें गाढ़ा करना होगा। एक तार जैसा गाढ़ा होगा तब उसकी कतली बनाना होगा। हलवा तैयार है। अगर आप अंदर में dry fruits पसंद करते हैं तो इस पॉइंट पे ज़रूर डालें और टेस्ट भी बहुत अच्छा आएगा। हमारे यहाँ नहीं पसंद करते हैं बच्चे, इसलिए हम नहीं डाल रहे हैं।
chane ki daal ka halwa हमारा तैयार है। सर्विंग बाउल में इसे निकाल कर ऊपर से dry fruits और सिल्वर वरक से हम गार्निश करके सर्व करेंगे। अगर आपको हमारी ये रेसिपी पसंद आई तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। बेल आइकन दबाना ना भूलें।